हेलो एवरीवन, मैं Sachin vishwakarma. आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए Intellectual property rights के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं, जो कि आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आ, वीडियो आने में थोड़ी देरी हो गई क्योंकि आज मेरी तबीयत जो है थोड़ी सही नहीं थी, तो आप लोग मैनेज करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Intellectual property right, ये Intellectual property right का जो मतलब होता है वो होता है बौद्धिक संपदा अधिकार, यानी ऐसी सब संपदा जिसको हम लोग अपने मतलब बुद्धि से डेवलप करते हैं, इंटेलेक्चुअल से डेवलप करते हैं, इंटेलिजेंस से डेवलप करते हैं, वही है बौद्धिक संपदा। और इसके संरक्षण के लिए जो अधिकार दिए जाते हैं वही है बौद्धिक संपदा अधिकार। तो सबसे पहले बात करते हैं कि Intellectual property right में प्रॉपर्टी क्या है। प्रॉपर्टी वह वस्तु या वस्तु का समूह होता है जिस पर किसी व्यक्ति या अनेक व्यक्तियों का इस प्रकार से अधिकार होता है कि वह व्यक्ति अपने नियमों के अधीन अपनी इच्छानुसार उस वस्तु का कानूनी नियमों के अनुसार स्वयं उपयोग करने या न करने के लिए स्वतंत्र होते हैं तथा दूसरे व्यक्तियों को उन वस्तुओं का उपयोग न कर देने के लिए भी अधिकृत होते हैं। साथ ही उस वस्तु का, उस वस्तु या उन वस्तुओं का स्वामित्व दूसरे व्यक्तियों को हस्तांतरित करने का अधिकार भी उनको प्राप्त होता है। यानी प्रॉपर्टी वह वस्तु है जिस पर कि किसी भी व्यक्ति का, एक व्यक्ति का अधिकार होता है या अनेक व्यक्तियों का अधिकार होता है, और वह चाहे जब चाहे उस वस्तु का प्रयोग करे या ना करे, चाहे खुद करे या किसी और को करने के लिए दे, या फिर उसको जो है बेच भी सकता है, यानी स्वामित्व तो उसका जो है दूसरों को भी दे सकता है, हस्तांतरित कर सकता है। अब जो प्रॉपर्टी होती है ये दो प्रकार की होती है। पहली होती है टेंजिबल प्रॉपर्टी यानी स्पर्शगम्य संपदा, और दूसरी होती है इनटेंजिबल प्रॉपर्टी, अमूर्त संपदा। टेंजिबल प्रॉपर्टी क्या है कि जिसे हम छू सकें, जैसे आपकी कार हो गई, आपका घर हो गया, आपकी ज़मीन हो गई। और इनटेंजिबल प्रॉपर्टी क्या है, अमूर्त संपदा, जैसे आपकी बुद्धि हो गई, वो जो है उसको छुआ नहीं जा सकता है। आपके आइडियाज़ हो गए तो वो भी आपकी संपदा के अंतर्गत आता है। अब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जैसे कि इसकी हिंदी होती है बौद्धिक संपदा, यानी ऐसी संपदा जिसे हम अपनी बुद्धि से डेवलप करते हैं। यह एक प्रकार की इनटेंजिबल प्रॉपर्टी होती है जो मानव बुद्धि या मनुष्य के मस्तिष्क की उपज होती है। यह इंटेंजिबल रूप में होती है। कोई भी बौद्धिक संपदा किसी एक व्यक्ति या अनेक व्यक्तियों के समूह की बुद्धि या मस्तिष्क की उपज की रचना होती है और वह उस व्यक्ति और वह व्यक्ति उस संपत्ति का स्वामी होता है। यानी यह ऐसी बुद्धि है जो मानव अपनी बुद्धि से डेवलप करता है, उसे जो है Intellectual property right कहते हैं। जैसे कोई वैज्ञानिक कोई खोज करे या किसी भी वैरायटी को डेवलप करे अपनी बुद्धि के या अपने एक्सपीरियंस के डेवलप उस दम पर, तो वही हो जाती है बौद्धिक संपदा। बौद्धिक संपदा को उत्पन्न करने वाले व्यक्ति अपने कार्य के बदले में बौद्धिक संपदा अधिकार आईपीआर प्राप्त करते हैं, जिनको वो अन्य व्यक्तियों को लाइसेंस या असाइनमेंट द्वारा हस्तांतरित भी कर सकते हैं। यानी बौद्धिक संपदा को उत्पन्न करने वाले को जो भी मतलब कोई चीज़ खोज करता है, इन्वेंशन करता है, तो उसकी जो संपदा है बौद्धिक संपदा, उसको संरक्षित करने के लिए ताकि कोई उसका दूसरा कोई उपयोग ना कर सके, उसके लिए उसको अधिकार दिया जाता है आईपीआर, बौद्धिक संपदा अधिकार, Intellectual property right. और वह व्यक्ति अगर चाहे तो उसको दूसरे को भी दे सकता है किसी लाइसेंस या असाइनमेंट के द्वारा। अब इंटेलेक्ट अब ये तो हो गया प्रॉपर्टी, फिर हो गया इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। अब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इसके बाद है Intellectual property rights, यानी बौद्धिक संपदा अधिकार क्या होते हैं। तो ऐसे अधिकार जो बौद्धिक संपदा को संरक्षित करने के लिए दिए जाते हैं उन्हें जो है Intellectual property right या बौद्धिक संपदा अधिकार कहा जाता है। ठीक, अब इसके बाद जो बौद्धिक संपदा अधिकार है वो कितने प्रकार की होती है, यानी type of intellectual property right. तो Intellectual property right बौद्धिक संपदा अधिकार दो प्रकार की होती है। पहला है इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी राइट्स, मतलब इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी राइट्स, दूसरा है कॉपीराइट। अब जो इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी राइट है इसके अंतर्गत छः प्रकार के आते हैं, छः प्रकार के तरीके आते हैं जिनसे हम बौद्धिक संपदा अधिकार देते हैं, जिसमें सबसे पहला है patent, दूसरा है ट्रेडमार्क, तीसरा है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, और चौथा है इंडस्ट्रियल डिजाइन एक्ट, पांचवा है इंटीग्रेटेड सर्किट और छठवां है ट्रेड सीक्रेट। तो कृपया आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग इसकी हिंदी मत पूछिए, क्योंकि इसकी हिंदी भी मिलना बहुत ही मुश्किल है। patent की हिंदी patent ही होती है, ट्रेडमार्क की हिंदी होती है व्यापारिक चिन्ह, और जियोग्राफिकल इंडिकेशन का होता है भौगोलिक चिन्ह, और इंडस्ट्रियल डिजाइन एक्ट का मुझे नहीं पता, इंटीग्रेटेड सर्किट का भी मुझे नहीं पता, कोई चिप विप होता होगा, और ट्रेड सीक्रेट मतलब व्यापार रहस्य होता है, कॉपीराइट तो आप लोगों को पता ही है। तो ये है Intellectual property right. अगर आप इसे इंग्लिश में याद करेंगे तो ये बहुत अच्छी बात है। अब एक एक करके देखते हैं कि ये क्या होते हैं, patent और ट्रेडमार्क क्या है, जियोग्राफिकल इंडिकेशन क्या है। तो मेरा नोट्स जो है टेलीग्राम पर है, उपलब्ध है, आप लोग वहाँ से जाकर पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं patent की। सबसे पहले कि patent क्या है। तो patent अपने स्वामी को इस बात का अधिकार देता है कि उसके द्वारा किए गए खोज का कोई अन्य व्यक्ति उसका विपणन और उसका आयात ना कर पाए। यानी जैसे किसी ने कोई खोज की या वैरायटी की खोज की, तो patent इस बात का, इस बात को बताता है या अधिकार देता है अपने मालिक को कि उसने जो खोज की है उसका उपयोग कोई अन्य व्यक्ति ना कर पाए।
क्योंकि अगर कोई व्यक्ति उसका उपयोग कर लेगा तो जो जिसने खोज की है उसको उसका कोई लाभ नहीं मिलेगा। तो patent अपने स्वामी को इस बात का अधिकार देता है कि उसके द्वारा किए गए खोज का कोई अन्य व्यक्ति उसका विपणन यानी उसको बेच ना सके, उसका आयात उसको खरीद ना सके और कुछ भी ना कर पाए। भारत में patent सिस्टम का प्रशासनिक कार्य patent design trademark controller general के द्वारा किया जाता है। यानी patent का सारा सिस्टम जो है प्रशासनिक कार्य कंट्रोलर जनरल देखता है। कंट्रोलर जनरल क्या होता है? ये एक हेड होता है जो कि मेन patent ऑफिस में रहता है। इसी के द्वारा सारे प्रशासनिक कार्य देखे जाते हैं। यहाँ पर दिया गया है patent क्या देता है, तो ये एक अधिकार देता है। व्हाट क्या देता है? अधिकार देता है। किसको देता है, किसके लिए, मतलब किस कितनी दूरी के लिए, तो कंट्री के लिए देता है। किसको देता है? ओनर को, यानी जिसने इसकी खोज की है। और किसके लिए देता है, मतलब फॉर what, तो ये किसी खोज के लिए दे, देता है या दिया जाता है। और इसके बाद which which right, तो क्या क्या दिया, कौन सा राइट दिया जाता है, तो make selling manufacture use satisfy criteria, यानी इसको बेचने के लिए या कोई इसको बना ना सके इसके लिए दिया जाता है। और कितने समय के लिए, तो 20 साल के लिए जाता है। patent 20 साल के लिए दिया जाता है। इसके बाद फिर से इसको रिन्यू कराना पड़ता है। पेटेंटेबिलिटी, ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपकी परीक्षा में आ सकता है पेटेंटेबिलिटी, तो आप लोग इसे ज़रूर याद करिएगा। वे दशाएं जो किसी patent की वैधानिकता के लिए आवश्यक होती हैं उनको पेटेंटेबिलिटी कहा जाता है। यानी वे दशाएं जो patent देने के लिए, patent की वैधानिकता के लिए आवश्यक होती हैं, यानी कौन-कौन से ऐसे टर्म या कंडीशन हैं जिनसे कि जो जिनको लागू करने पर हमें patent मिलता है, यानी patent देने के लिए क्या-क्या देखा जाता है। तो patent देने के लिए जो दशाएं हैं वो हैं नोवेल्टी, यानी कोई भी चीज़ जो है नई होनी चाहिए। दूसरी है नॉन ऑब्वियसनेस, और इसके बाद तीसरी है इंडस्ट्रियल यूज़। तो इसको एक एक करके डिस्क्राइब करते हैं। नोवेल्टी क्या है, तो patent उसी अन्वेषण को दिया जाता है, खोज को दिया जाता है जो पूर्ण रूप से नया हो। यानी जैसे किसी ने कोई खोज की है और फिर आपने उसमें थोड़ा बहुत सुधार कर दिया तो आपको patent नहीं दिया जाएगा, आप पूरी तरह से आपको नई खोज करनी होगी। और जो लोग जो लोगों की जानकारी से पहले से ना हो, यानी उसके बारे में कोई ना जानता हो ऐसी खोज, तभी उसको patent दिया जाएगा। दूसरी जो अवस्था है वो है नॉन ऑब्वियसनेस, यानी कोई इन्वेंशन इस प्रकार के वैज्ञानिक सिद्धांत और तकनीक का उपयोग करके बनाया गया है जिसको सामान्य ज्ञान रखने वाले लोगों को आसानी से समझ में ना आए, यानी वो इस प्रकार से बनाया गया हो कि जल्दी से उस वो किसी के समझ में ना आए। उसके बाद है इंडस्ट्रियल यूज़। इंडस्ट्रियल यूज़ मतलब कोई भी इन्वेंशन जो समाज के लिए उपयोगी हो और उसको जो है इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए, यानी बड़ी-बड़ी कंपनियों में या व्यापार के उद्देश्य से उसका उपयोग हो और समाज के लिए भी उपयोगी हो। तो patent का जो हेड ऑफिस है वो है कोलकाता में और इसका कंट्रोल कंट्रोलर जनरल के द्वारा किया जाता है और इसके सब ऑफिस हैं मुंबई, चेन्नई, न्यू दिल्ली और अहमदाबाद। यहाँ यहाँ पर इसके जो है सब ऑफिस हैं। प्रोसेस ऑफ रजिस्ट्रेशन, तो प्रोसेस ऑफ रजिस्ट्रेशन में सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना होता है, जिसमें कि अप्लीकेंट यानी जो भरता है और patent अटॉर्नी ये एक एजेंट होता है जिसके द्वारा patent भरने के लिए इसका इनकी मदद से जो है patent भरा जाता है। फिर डिटेल ऑफ इन्वेंशन, आपने जो खोज की है उसके बारे में डिटेल देनी होगी, फिर उसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बताना होगा और इसके बाद है एग्जामिनेशन, इसका फिर निरीक्षण किया जाएगा ऑफिस में और पब्लिकेशन पब्लिश किया जाएगा कि अगर किसी को इसके लिए अपोजिशन उठाना है या किसी ने इसके लिए खोज की है पहले से या फिर किसी कोई किसी को इसका patent मिल चुका है तो पब्लिश किया जाता है पब्लिक में कि सब लोग इसे देखें और जिसको अपोजिशन करना है वो अपोजिशन इसका विरोध कर सकता है। उसके बाद हाथ मतलब कि यही है। फिर है एक्सेप्ट और रिजेक्ट, फिर इसके बाद आपका इन सब प्रोसेस के बाद जो patent है वो या फिर एक्सेप्ट किया जाएगा या रिजेक्ट किया जाएगा। अगर सब कुछ सही है तो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। Patent देने के बाद patent कंट्रोलर के द्वारा पंजीकरण या patent प्रमाण पत्र दिया जाता है, जिसके ऊपर patent ऑफिस के हस्ताक्षर होते हैं और उसकी मोहर भी लगी होती है। तो what are not patent, patent में क्या नहीं दिया जाता है, ये सब थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला है कंपलसरी लाइसेंसिंग, ये भी जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कंपलसरी लाइसेंसिंग क्या होता है, तो कोई भी व्यक्ति किसी भी पेटेंटी को patent देने के लिए कंपलसरी लाइसेंसिंग patent मिलने के तीन वर्ष के अंदर आवेदन कर सकता है, इसको ही कंपलसरी लाइसेंसिंग कहा जाता है। यानी आप लोग याद जरूर करिएगा क्योंकि कंपलसरी लाइसेंसिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई भी व्यक्ति किसी भी पेटेंटी को patent के लिए लाइसेंस कंपलसरी लाइसेंसिंग patent मिलने के तीन वर्ष के पहले आवेदन कर सकता है। यानी किसी को अगर कंपलसरी लाइसेंसिंग लेनी है तो वो तीन वर्ष के पहले जो है इसका आवेदन करेगा। इसके लिए निम्नलिखित दस मतलब जो आधार हैं वो निम्नलिखित हैं, जिसमें जब patent समुचित कीमत पर उपलब्ध ना हो और जब कोई patent लोगों की ज़रूरत को संतुष्ट ना कर पा रहा हो और जब कोई patent अपने ही देश में उपयोग ना किया जा रहा हो, तो कोई भी व्यक्ति जो है उसको उसकी कंपलसरी लाइसेंसिंग लेने के लिए तीन वर्ष के अंदर ही आवेदन कर सकता है। इसके बाद है इन्फ्रिंजमेंट ऑफ patent, ये भी जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ये भी आपकी परीक्षा में आ सकता है। तो इन्फ्रिंजमेंट ऑफ patent क्या होता है, ये तो इंग्लिश में ही है। When anybody anybody violate the rights of patentee then it is called infringement of patent. यानी जब भी कोई पेटेंटी जो है patent लेने के बाद उसमें किसी भी प्रकार का गलत काम करता है, यानी वायलेंस उसका उल्लंघन करता है जो उसके नियम हैं, तो उसी, उसे ही जो है इन्फ्रिंजमेंट कहा जाता है। इन्फ्रिंजमेंट की जो हिंदी होती है वो होती है जालसाजी, यानी patent की जालसाजी। तो यही है कि जब कोई व्यक्ति patent लेने के बाद उसमें कोई गलत काम करता है, जिसे दो नंबर का काम कहा जाता है, तो या patent के नियमों का उल्लंघन करता है, तो उसे ही जो है इन्फ्रिंजमेंट ऑफ patent या patent की जालसाजी कहा जाता है। Generally the following act are considered as act infringement according to the Indian patent act, यानी इंडियन patent patent एक्ट के अंतर्गत जो आता है वो है कलरेबल इमिनेशन, यानी कि जैसे आप थोड़ा बहुत कलर में परिवर्तन करके, जैसे बिसलरी का एक बोतल आता है उसकी नकल बहुत सारे बोतल करते हैं, बहुत सारी कंपनियां करती हैं, तो इस प्रकार का अगर कोई करता है थोड़ा बहुत तो उसको भी, उसके लिए उसको भी माना जाता है। इसके बाद है मैकेनिकल, फिर इसके बाद है carrying essential feature of the invention, यानी उसमें थोड़ा बहुत अगर परिवर्तन कर करके कोई जालसाजी करने की कोशिश करता है तो वो इन्फ्रिंजमेंट माना जाता है। इसके बाद है opposition of patent, pre grant opposition. Pre grant opposition ये भी इंपॉर्टेंट है। कोई भी व्यक्ति आवेदन के प्रकाशन के बाद परंतु patent देने से पहले उस patent का विरोध कर सकता है, इसको ही प्री ग्रांट अपोजिशन कहा जा सकता है। यानी जैसे किसी व्यक्ति को, किसी व्यक्ति ने आवेदन कर दिया है patent के लिए और उसमें आपको कोई कमी लगती है तो आप उसके लिए जो है उसका विरोध कर सकते हैं, इसे ही प्री ग्रांट अपोजिशन कहा जाता है। इसके बाद है type of intellectual property rights हो गया है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको इम्पोर्टेंट कुछ टॉपिक बताएंगे, जैसे कि गेट क्या है और ओपो क्या है, डब्ल्यू टी ओ क्या है, ट्रिप्स क्या है, तो ये सभी भी इम्पोर्टेंट हैं।